नमस्कार मित्रों, आज मैं आपको हलमान जी महराज का एक ऐसा चमतकारिक मंत्र बताने जा रहा हूँ, जो की तुरंत और ततक्षण अपना प्रभाव दिखाने वाला मंत्र मानना जाता है। इस मंत्र की विशेस्ता ये है कि किसी प्रकार की विपत्ती, आपत्ती या किसी प्रकार की विग्निया बाधा उपस्तित होने पर इस मंत्र का ततकाल प्रभाव सुरू हो जाता है। यानि कि यह मंत्रिक प्रकार का तुरंट बाधा मुक्ती प्राप्त कराने वाला मंत्र है, क्योंकि आज-कल के दोर में नाना प्रकार की बाधाएं हमारे जीवन में व्यापत हैं, जिनकी वज़र से हम अपनी उस लक्षा तक नहीं पहुँच पाते हैं, जिसके कारण हमारा प बाधावों को दूर कर सकते हैं यह बाधाये किसी प्रकारिके दुष्ट बुद्धी या कूल दरष्टी बुरी नजर इत्यादि के द्वारा पर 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 पन हो जाती है। इसलिए चाहिए कि इस मंतर का उप्योग करके शिग्रत शिग्र हम इस प्रकार से इस मंतर को सिद्ध करके हमारे जिवन की बाधाओं को दूर कर सकते हैं बसरते इस मंतर को सिद्ध किया जाना अति अवश्क है यह प्रयोग मंगलवार का सायंकालिन प्रयोग माना जाता है मंगलवार के दिन सायंकाल में हनमान जी के मंदिर में इस प्रकार से लाल पुष्प यानि की लाल का निर के पुष्प और लाल कपड़ा लाल वस्तर और लाल ही फल ले करके आप जाएं और इस मंतर की एक माला आप करें इस बात का ध्यान रहे कि चम्मेली के तेल का दीपक आ और इसके अलावा किसी प्रकार की सुगंदि धूप का अगरवत्ती का इस्तिमाल आपको करना है और इसके पश्चात में इस मंतर की मातर एक माला आपको करनी है जिससे कि ये मंतर जागरत हो जाता है मंतर इस प्रकार है ओम हन हनुमते मम सर्वबाधा निवारनाय माम रक्ष रक्ष स्वाहा ये हनमान जी का एक सिद्ध शाबर मंतर है और इसका मंतर का मातर एक माला प्रयोग करके इस मंतर को जागरत किया जा सकता है और जागरत करने के प्रशाथी ये मंतर कार्यों सिद्ध करता है और बस इस बात का ध्यान रहे कि व्यक्ति के अंदर हनमान जी के प्रती शद्धा का होना अविश्ख है क्योंकि बिना शद्धा के मंतर पौन रूप से कार्यों नहीं करता है हन्मान जी के अंदर अपने इस रद्धा रखें और इस मंतर के ओपर अपना विश्वास रखें और एक माला मंतर का जब करके किसी भी कारिय के लिए जब आप अपने गर से प्रस्थान करें साथ बार बान से करूप से इस मंतर का उचारण करके निकलना है इस बात का ध्यान रहे कि पूरुष गर से बार निकलते वक्त अपना दाया पाउं पहले बार रखे और महिला अपना बाया पाउं रख करके प्रस्थान करे अवश्य ही आपके गारेम आपको सफलता मिलेगी और बाद आवश्य दूर होगी इसमें संदेह नहीं है क्योंकि ये चमतकारिक और प्राचेन काल का एक शक्तिसाली साबर मंतर है धन्यवाद